सवाल नंबर एक, महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला था? सही जवाब, माघ शीर्ष शुक्ल चौदह को महाभारत का युद्ध प्रारंभ हुआ था, जो लगातार 18 दिन तक चला था। सत्रहवें दिन कर्ण की मृत्यु के बाद अठारहवें दिन को दुर्योधन की मृत्यु हुई थी। सवाल नंबर दो, क्या मर्दानी टू मूवी रियल घटना पर आधारित है? सही जवाब, जी नहीं, मर्दानी टू मूवी रियल घटना नहीं है, ये रियल घटनाओं से प्रेरित होकर बनाई गई है। देश में महिलाओं पर हो रहे अत्याचार और सीरियल किलिंग की घटनाओं के आधार पर यह फिल्म बनाई गई है। सवाल नंबर तीन, अंडा पानी में डूब जाता है लेकिन नमक डालने पर तैरता है, ऐसा क्यों? सही जवाब, पानी में नमक मिलाने से घोल का घनत्व बढ़ जाता है, क्योंकि नमक बिना मात्रा में बदलाव के द्रव्यमान को बढ़ा देता है। खारे पानी के घोल का घनत्व अंडे की तुलना में अधिक हो जाता है, इसीलिए अंडा तैरता है। सवाल नंबर चार, भारत के किस राज्य पर सबसे ज्यादा कर्ज है? सही जवाब, 2019 से 20 के अंतिम बजट के अनुसार महाराष्ट्र राज्य पर कर्ज का बोझ 4.7 लाख करोड़ रुपीस से भी अधिक है, जो लगातार बढ़ ही रहा है। सवाल नंबर पाँच, क्या नाभि में तेल लगाने से चेहरा गोरा होता है? सही जवाब, हमारी नाभि का संबंध हमारे चेहरे से होता है। सोने से पहले नाभि पर सरसों का तेल लगाने से कई बीमारियां ठीक हो सकती हैं। इससे चेहरा गोरा नहीं होता, लेकिन चेहरे पर चमक जरूर आती है। सवाल नंबर छह, भगवान श्री राम कितने वर्ष तक जिए और उनकी मृत्यु कैसे हुई? सही जवाब, लक्ष्मण की मृत्यु के बाद श्री राम काफी उदास हो गए और अपना राजपाट अपने पुत्रों को सौंप दिया और सूर्य नदी की ओर चल दिए। ग्यारह हजार वर्षों तक राज करने के बाद प्रभु राम ने सरयू नदी में अपना समावेश कर दिया। सवाल नंबर सात, टी ट्वेंटी में टी का मतलब क्या होता है? सही जवाब, टी ट्वेंटी में टी का मतलब ट्वेंटी होता है, यानी कि ट्वेंटी ट्वेंटी मैच जो कि ट्वेंटी ओवर का होता है। पहला ट्वेंटी ट्वेंटी मैच 2003 में इंग्लैंड में खेला गया था। सवाल नंबर आठ, थ्री डी ग्लास कैसे काम करता है? सही जवाब, थ्री डी ग्लास में दो तरह के कलर लाल और नीला होता है। जब हम कोई थ्री डी मूवी देखते हैं तो ये दो ग्लास, दो इमेज हमारी दोनों आंखों में एक साथ दिखाई देते हैं। इससे दो इमेज हमें ज्यादा पास दिखाई देते हैं और थोड़ा रियलिस्टिक व्यू देते हैं। सवाल नंबर नौ, डायबिटीज मरीज को कौन सी मिठाई खानी चाहिए? सही जवाब, डायबिटीज के मरीज को शुगर फ्री मिठाई खानी चाहिए। हेल्थ एक्सपर्ट के अनुसार पोषक तत्व से भरपूर होने के बावजूद गुड़ की जगह ऑर्गेनिक शहद से बनी मिठाई खानी चाहिए और हो सके तो घर पर ही मिठाई बना के खानी चाहिए।
सवाल नंबर दस, यूट्यूब का मालिक कौन है? सही जवाब, यूट्यूब का निर्माण फरवरी 2005 में जावेद करीम, स्टीव चैन और चैड हर्ले ने किया था। लेकिन गूगल ने नवंबर 2006 में 1.65 बिलियन अमेरिकन डॉलर में इसे खरीद लिया, जो अभी इसका मालिक है। सवाल नंबर 11, कैलाश पर्वत तक अभी तक कोई क्यों नहीं जा पाया? सही जवाब, कैलाश पर्वत की ऊंचाई 8848 मीटर है। ऐसा माना जाता है कि कैलाश पर्वत पर थोड़ा सा ऊपर चलते ही व्यक्ति दिशाहीन हो जाता है। कैलाश पर्वत पर चढ़ने की आखिरी कोशिश 2001 में की गई थी। फिलहाल कैलाश पर्वत पर रोक लगा दी गई है, क्योंकि यहाँ शिवजी का वास था और यह एक पवित्र जगह है। सवाल नंबर 12, कब्रिस्तान को इंग्लिश में क्या कहते हैं? सही जवाब, कब्रिस्तान को इंग्लिश में सिमेट्री, चर्च यार्ड, ग्रेवयार्ड और नेक्रोपोलिस कहते हैं। सवाल नंबर तेरह, हाथों के नाखून तेजी से बढ़ते हैं लेकिन पैरों के नहीं, ऐसा क्यों? सही जवाब, हाथों के नाखून पैर की तुलना में दो से तीन गुना तेजी से बढ़ते हैं, क्योंकि शरीर के पैरों तक ब्लड सप्लाई देरी से होता है और कम पहुंचता है, जबकि हाथों पर इसका सर्कुलेशन लगातार होता रहता है, इसीलिए पैरों के नाखून धीरे बढ़ते हैं। सवाल नंबर चौदह, बिस्तर में खटमल कैसे पनपते हैं? सही जवाब, बिस्तर में खटमल गंदगी से पनपते हैं। बहुत दिनों तक बिस्तर को धूप न दिखाई जाए तो सीलन हो जाती है और, और ये पनपने लगते हैं। इनके काटने से खुजली होती है और लाल चकत्ते नजर आते हैं। बिस्तर को धूप में रखने से ये मर जाते हैं। सवाल नंबर पंद्रह, फिल्म फेयर अवार्ड का आविष्कार किसने किया था? सही जवाब, टाइम्स ऑफ इंडिया के निर्देशन में एन जी पानसारे द्वारा फिल्म फेयर अवार्ड का स्थापना की गई थी। पहला अवार्ड 21 मार्च 1954 को दिया गया था। सवाल नंबर 16, अगर हम प्रकाश की रफ्तार से चले तो हमारा क्या होगा? सही जवाब, प्रकाश की रफ्तार 1,86,000 मील प्रति सेकंड होती है। इतनी गति पाने के लिए मनुष्य को अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होगी, जो कि संभव नहीं है। अगर फिर भी ऐसा हुआ तो मनुष्य का शरीर इतनी रफ्तार को सहन नहीं कर पाएगा और शरीर के टुकड़े हो जाएंगे। सवाल नंबर सत्रह, कच्चा दूध क्यों नहीं पीना चाहिए? सही जवाब, क्योंकि इसमें न्यूट्रल पीएच बैलेंस, पानी और अन्य पोषक तत्वों के कारण इसमें खतरनाक बैक्टीरिया मौजूद होते हैं और जो लंबे समय तक जिंदा रहते हैं, इसीलिए कच्चा दूध जल्दी खराब भी हो जाता है। सवाल नंबर अठारह, ब्रह्मांड के बाहर क्या है? सही जवाब, ब्रह्मांड के बारे में दो संभावनाएं हैं। पहली कि वह अनंत है, इसकी कोई सीमा नहीं, और दूसरी कि ब्रह्मांड सीमित है, लेकिन दोनों ही संभावनाओं में ब्रह्मांड का कोई छोर या कोई सिरा संभव नहीं है। अनंत से बड़ी संख्या अनंत होती है, उसी प्रकार ब्रह्मांड से बाहर भी ब्रह्मांड ही है।
सवाल नंबर 19, कोलगेट का आविष्कार किसने किया था? सही जवाब, विलियम कोलगेट एक अंग्रेजी अमेरिकी साबुन उद्योगपति थे, जिन्होंने 1806 में कोलगेट पामोलिव का। सवाल नंबर 20, अगर हैंड सैनिटाइजर पी लिया जाए तो क्या होगा? सही जवाब, अल्कोहल आधारित हैंड सैनिटाइजर पीने से शरीर में नर्वस सिस्टम को नुकसान हो सकता है। अल्कोहल होने के कारण पूरी बोतल पीने से नशा भी चढ़ सकता है और इसके अलावा लो ब्लड शुगर, कोमा और दौरे भी पड़ सकते हैं। सवाल नंबर 21, गर्मियों में भी होंठ क्यों फटते हैं? सही जवाब, होंठ सूखने पर उन्हें जीभ से गीला करने पर, शरीर में पानी की कमी के कारण, शरीर में विटामिन बी और आयरन की कमी के कारण, गर्म तेज हवा और धूप के कारण, दांतों से बार-बार होठों को चबाने से होंठ फटते हैं। सवाल नंबर 22, कुछ लोग नींद में क्यों चलते हैं? सही जवाब, एक शोध के अनुसार हमारे शरीर में स्थित क्रोमोसोम 20 की खराबी की वजह से ऐसा होता है। इसका दूसरा कारण जेनेटिक है। इसके अलावा सोने के अभाव, अल्कोहल, डिप्रेशन और किसी बात की ज़्यादा चिंतित होने के कारण भी कुछ लोग नींद में चलने लगते हैं। सवाल नंबर 23, मधुमक्खी के काटने से क्या होता है? सही जवाब, मधुमक्खियों के डंक में जहर होता है। मधुमक्खी अगर डंक मार दे तो उस अंग सूज जाता है और साथ ही तेज दर्द भी शुरू हो जाता है और कई बार दर्द और जहर के प्रभाव से बुखार भी आ जाता है। सवाल नंबर 24, क्या अंडा और केला साथ में खाने से इंसान मर जाता है? सही जवाब, जी नहीं। डॉक्टर के अनुसार इसका कोई भी साइंटिफिक रीजन नहीं है। बहुत से लोग हेल्दी रहने के लिए ब्रेकफास्ट में मिल्क के साथ अंडे और केले ही लेते हैं। स्टारबक्स द्वारा बनाया गया एक केक जिसमें अंडा और केला दोनों ही है, लेकिन उसे खाने से कोई नहीं मरता। सवाल नंबर 25, हेयर ट्रांसप्लांट करवाने से क्या नुकसान होता है? सही जवाब, हेयर ट्रांसप्लांट से सिर में खून बहना, सिर की त्वचा में सूजन आना, आंखों के चारों ओर नीला पड़ना, खुजली होना, संक्रमण के कारण बुखार आना। हेयर ट्रांसप्लांट 3 साल से अधिक अनुभवी डॉक्टर से ही करवाएं। सवाल नंबर 26, कैसे पता चलता है कि बारिश आने वाली है? सही जवाब, बंगाल की खाड़ी में एयर सर्कुलेशन के कारण बारिश आ सकती है। इस तरह हवामान की आगाही भारतीय मौसम विज्ञान विभाग द्वारा की जाती है।
सवाल नंबर 27, सेंसेक्स और निफ्टी में क्या अंतर है? सही जवाब, सेंसेक्स बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का इंडेक्स है, जबकि निफ्टी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का इंडेक्स है। सेंसेक्स में 30 कंपनी शामिल होती है, जबकि निफ्टी में 50 कंपनियां शामिल होती हैं। सवाल नंबर 28, क्या किन्नर लोगों को भी पीरियड्स आता है? सही जवाब, जी नहीं, किन्नर लोगों को महिलाओं की तरह पीरियड नहीं आता है, क्योंकि उनके पास महिलाओं की तरह मासिक धर्म चक्र, गर्भाशय, अंडाशय, फैलोपियन ट्यूब या किसी अनुवांशिक महिला के प्रजनन अंग नहीं है, इसीलिए उन्हें पीरियड नहीं आता है।
दोस्तों, अब तक की सभी वीडियो की लिंक नीचे पिन कमेंट में दी गई है, आप वहां से देख सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।